हेलो दोस्तों Online Money Earn चैनल में आपका स्वागत है जियो मनी एटल पेमेंड बैंक जिसमें आप IMPS से पेमेंड करते हो तो फैल होता है UPI से पेमेंड करते हो तो फैल होता है क्यों फैल होता है वो मैं प्रोब्लेम आज आपको बताने वाला हूं क्योंकि मैंने खुद कस्टमर के से बात किए मेरे साथ फुद यह प्रोब्लेम हो रहा था तो यह बारे में जानने के लिए वीडियो में बने रहे और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए क्योंकि एसी जानकारी में आपके लिए रोज नहीं नहीं लाता रहता हूं चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों जब मैंने कस्टमर केर से बात की तो उन्होंने मुझे बताया कि आप लोड मनी तो दिन में जितना चाहे उतना कर सकते हो 10,000-20,000-30,000-40,000-50,000 लेकिन अगर आप किसी को पैमेट भेज रहे हो या UPI से बहेज रहे हो या IMPS से भेज रहे हो किसी से भी पैमेट भेज रहे तो एक दिन की लिमीट 5,000 रुपे अगर आप 5000 से उपर भेजोगे तो पेमेंट फैल हो जाएगा यही कारान है कि आपका पेमेंट फैल बता रहा है क्योंकि 24 गंटे के अंदर आप सिफ 5000 पेमेंट भेज जगते हो या आप UPI से बेजो IMPH से बेजो NEFT से बेजो किसी भी माध्यम से बेजो लेकिन एक दिन की लिमिट ओनली 5000 तो मैंने कस्टमर के से बात की कि अगर बैंक के जैसे एटनेल मनी है और कई भी ओनलाइन एकाउंट है उसके अंदर तो हम दिन में कोई लिमिट होती नहीं है दस हजार बीस हजार तीस हजार पच्छास हजार तक भीएख सकते हो तो आपके जीओ मनी जीओ पैमेंट बैंक के अंदर क्यों 5000 लिमिट रखिए तो बोल रहे हैं कि अभी हमारा नया नया हमने बैंक शुरू किया है इसके लिए इस पर काम चल रहा है प्रोसेश चल रहा है जैसे ही प्रोब्लेम सोल हो जाएगा हम लिमिट बढ़ा देगे तब तक के लिए दिन में सिर्फ 5000 सेंट कर सकते हो आने वाले समय में लिमिट बढ़ सकती है तो यही महत्वपूर्ण जानकारी मुझे आपसे सेर करनी थी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और मेरी चै में जरूर आपसे सेर करूगा